प्रधान मंत्री को जानकारी का भाव है, अभी करपूरी ठाकुर्जी को उन्हें भारत रतन दिया, लेकिन उन्हें के विचारों को वो विरोध कर रहे हैं। पहली बार आरक्षन मिला था इसमें तो जनतादल युनाइटेट की नेताओं से पूछो ना कि वो इस पे क्या कहते हैं कर पूरी जी के नंदयों को गलट ठेराना क्या उचित है क्या तो पहली बार उसी टाइम मिला था चाहे किसी भी धर्म में जो समाजिक तोर पे जो पिछ प्रेंट क्ष्री जातिया जो रहे उनको जो है मिला था शिफारिश होई था वही केस कराएं वह तो को आधक ने हमको जमानत दिया है यही लोग ना फसाया है कहां से और चार दिन पहले पहले ही लोग क्या कह रहे थे नितीजी की जान मुझके अपने नेता का बात तो सुने ओगा ने कहा है कि यादर को यादर को यादर करना चाहिए हम जो हो रहा है करनाटे का में काई ने बोलने चिराक पास्वां और हम तो चिराक पास्वां जी को बोलते हैं आप तो कहते थे कि संपन जो दलित है उसको आरक्षण छोड़ देना चाहिए तो संपन दलित है तो आरक्षण क्यों ने छोड़ और भाजपा के नहिता लगतार बाबस आप अंबितकर के सन्विधान को खतम करने का प्रयास कर रहे हैं तो इतना खतरनाक डिजाइन हो रखा है पूरे देश में चंडीगर में कितना बड़ा बेमानी हुआ बीजेपी को कैसे जीताया गया सुप्रीम को का फटकार सुने हैं क्या हुआ अखिर रद किया गया इन दौर में जो वेक्ती था प्रत्याशी था उस पे तीन दीन पहले 307 क मुकर्दमा डाल करके उससे वापस करा लिया गया डड़ा करके सूरत में तो खरीद दिया गया खजुराओं में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी को नमंकर रद कर दिया गया यानि लोगतंत कर ले सबसे खतरनाग बात है कि जनता को भी अपना MP चुनने का अधिकार कि नहीं दे रहे हैं इससे खतरनाग बात और क्या हो सकती है जहां आपको मौका ही नहीं मिलना कि आप अपना प्रत्रेंदी को चुने सब कुछ वहीं तेह कर रहे हैं यह ताना शाही नहीं तो और क्या है और लोग को बुला लें विदेश से ट्रम को बुला लें कुतीन को हुआ है